हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स बीएससी। अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा यूट्यूब चैनल बहुत ही हेल्पफुल आप लोगों के लिए। इसमें मैं आज Sphere का पार्ट थर्ड कराने वाला हूं और यहाँ पे टॉपिक डिस्कस करने वाला हूं intersection of sphere and line, tangent plane, power of point, plane of contact and pole and polar. ये सब टॉपिक मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। इसमें मैंने अभी 3D पे काफी सारे वीडियोस अपलोड कर दिए हैं, इवन 2D पे भी है, कॉनिक सेक्शन पे भी है और पोलर फॉर्म ऑफ कॉनिक, इस पे आप सब यहाँ पे जाके देख सकते हैं और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इसमें देखिए ये वाला टॉपिक को जो मैं आपको ये पढ़ाने वाला हूं। इसमें कंसेप्ट समझते हैं कि intersection of a sphere and line है ना, ऐसा हमने प्लेन और लाइन वाला भी पढ़ा था, वैसा वैसे ही कंसेप्ट यहाँ पे भी है। इसमें हमारे पास Sphere की इक्वेशन दे रखी है और लाइन की इक्वेशन दे रखी है, राइट। तो लाइन की इक्वेशन को बराबर आर कर दीजिए, यहां से एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा, वाई कोऑर्डिनेट आ जाएगा और जेड कोऑर्डिनेट आ जाएगा। अब चूंकि ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करें तो जो पॉइंट है वो इसको यहाँ पे क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। तो सुन, जो भी एक्स वाई जेड की वैल्यू निकलेगी वो उठा के हम यहाँ रख देंगे। जैसे हम इसको यहां रखेंगे तो हमारे पास आर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाएगी, राइट। उस आर की जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन आती है उसके हम रूट्स निकाल देंगे, आर वन और are to मान लीजिए दो उसकी वैल्यू आई, राइट। अगर आर वन और are to दोनों पॉइंट डिस्टिंक्ट आ रहे हैं और रियल आ रहे हैं तो मतलब ये होगा कि ये जो लाइन है ये उस Sphere को मतलब कट कर रही है, राइट। ये हमारे पास इस तरीके रिप्रेजेंट करेगा, राइट, है ना, ऐसा होगा, दो पॉइंट आएंगे हमारे पास, राइट। अगर हमारे पास यहाँ पे जो दोनों पॉइंट है वो सेम आ रहे हैं, मतलब आर वन और are to की वैल्यू क्या आ रही है, सेम आ रही है, इसका मतलब ये हुआ कि वो जो पॉइंट होगा वो सिर्फ एक ही होगा जो कि इस प्लेन Sphere को टच करते हुए लाइन क्या कर जाएगी, निकल जाएगी। अगर हमारे पास आर वन और are to imaginary आ रहे हैं, राइट, तो उस वाले केस में ये जो लाइन है ये इस Sphere को टच नहीं करेगी, बाहर होके निकल जाएगी, राइट। तो ये समझने की जरूरत है। पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे कभी कभी एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि क्या ये लाइन इस Sphere को टच कर रही है या नहीं कर रही है, तो आपको पॉइंट निकालना है और पॉइंट निकाल के मतलब यहां से एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी, उठा के रखनी है, आर की वैल्यू निकालनी है। अगर आर की वैल्यू यहाँ पे क्या आ रही है, लाइक डिस्टिंक्ट आ रही है तो कट करेगा, एक आ रही है तो टच करेगा और इमेज ना आ रही है तो बाहर जाके निकल जाएगा, राइट, उसको कट नहीं करेगा, क्लियर है, टच भी नहीं करेगा एग्जैक्टली। तो सुनिए, मैंने डायग्राम से इसको समझाने की कोशिश करी तो आप यहाँ पे इसको समझ सकते हैं। अब बात आती है सुन tangent line and tangent plane. अब होता क्या है, नॉर्मली मान लीजिए हमारे पास कोई Sphere है, क्लियर है। अब इस Sphere से एक लाइन मैंने ली, राइट, है ना, ये एक क्या है, एक लाइन हो जाएगी, राइट, है ना। पर अगर यहाँ पे इस पॉइंट पे बहुत सारी मैं टेंजेंट को खींच सकता हूं और जितनी भी हमारे पास टेंजेंट लाइन होगी, अगर सबकी सब लाइन किसी एक सरफेस पे लाई करती है तो वो जो सरफेस होता है वो हमारे पास क्या कहलाता है, सुन, Tangent Plane कहलाता है, right. So this is the concept of tangent plane. और वैसे बताना चाह रहा हूं कि हम यहाँ पे Tangent Plane को ही पढ़ेंगे, पर Tangent Plane का जो कंसेप्ट होता है वो लाइन से निकलता है, राइट। कोई भी Sphere है, उस Sphere के पॉइंट पर अगर खींची हुई जितनी भी हमारे पास टेंजेंट लाइन होती है, अगर वो सब की सब लाइन किसी एक सरफेस पे लाई करती है तो वो जो सरफेस होता है वो इस Sphere का क्या होता है, Tangent Plane कहलाता है। सुन, आगे बढ़ते हैं।
हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है कि कैसे अगर हमारे पास कोई भी इसमें कोई भी Sphere हमें दे रखा है, उस Sphere के टेंजेंट की इक्वेशन कैसे निकालते हैं, मतलब Tangent Plane की इक्वेशन कैसे निकालते हैं, वैसे निकालते हैं जैसे हम लोग वहां पे 2D में निकालते थे, जैसे t is equal to zero, वो का वही कंसेप्ट यहाँ भी लगने वाला है। इसमें ये हमारे पास Sphere दे रखा है और x one y one z one अगर हमारे पास पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट दे रखा है तो उस पर हमारे पास Tangent Plane की इक्वेशन क्या होती है, इसमें एक्स स्क्वायर को हम लिखेंगे x x one y y one, है ना, प्लस जेड जेड वन, याद है। फिर इसका कोफिशिएंट को आधा कर लेते हैं ना, तो ये आएगा u आएगा x प्लस एक्स वन हो जाएगा, प्लस v यहाँ पे आएगा हमारे पास y प्लस वाई वन हो जाएगा, है ना, और इसका w वाले को आधा कर देंगे तो z प्लस जेड वन हो जाएगा, प्लस का d is equal to zero. तो ये हमारे पास क्या होता है स्टूडेंट, Tangent Plane की इक्वेशन आती है। इसको हम t is equal to zero से भी हम इसको यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें एक एग्जांपल देते हैं और एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। The equation of tangent plane at one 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 to this sphere, right. तो क्या करेंगे, इसको सबसे पहले लिखेंगे। तो मान लीजिए let x one y one z one is a point of contact, then इसकी जो Tangent Plane की इक्वेशन क्या होगी, x x one plus y y one plus z z one, और यहाँ पे x के कोफिशिएंट का आधा करेंगे और इसको लिख देंगे x plus x one minus का seven is equal to zero. इसमें x one y one z one की जगह वन वन रख देंगे, राइट। तो वन रखेंगे तो ये वन आ जाएगा, ये भी वन आ जाएगा, ये भी वन आ जाएगा, और ये two x plus one minus का seven is equal to zero हो जाएगा। इसको थोड़ा इज्जत से लिखेंगे इसको, तो ये टू एक्स और एक्स थ्री एक्स हो जाएगा, प्लस का वाई प्लस का जेड एंड दो में से गया तो ये माइनस का पाँच इज इक्वल टू जीरो. तो सुन ये हमारे पास क्या आ जाएगी, Tangent Plane की इक्वेशन आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं। इसमें next condition of a tangent plane, है ना। अगर कोई भी Sphere को कोई प्लेन अगर टच करता है तो यहां पे कंडीशन होती है that is called condition of tangency, और वो कंडीशन ये होती है कि अगर यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है वो रेडियस भी होती है, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी होती है, अगर ये दोनों बराबर हो जाती है तो सुन यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, ये जो प्लेन होता है ये इस Sphere का क्या होता है, Tangent Plane होता है, right. So this is very important, है ना। तो मान लीजिए हमारे पास ये कोई Sphere दे रखा है, इसका हमारे पास centre minus u minus v minus w है, है ना। तो हम इसकी रेडियस निकालेंगे और यहाँ पे जो प्लेन दे रखा है L x plus m y plus n z, इससे इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालेंगे, दोनों को बराबर रखेंगे एंड सॉल्व करेंगे तो हम यहाँ पे पता कर सकते हैं, अगर ये दोनों बराबर आ रहा है तो हम ये पता कर सकते हैं ये क्या है, इसका Tangent Plane होगा। एग्जाम्पल देख के समझते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं इसको। इसमें मान लीजिए हमारे पास कोई Sphere दे रखा है, राइट, ये हमारे पास Sphere दे रखा है, तो हम जानते हैं इस Sphere से इसका सेंटर निकालेंगे। तो सेंटर क्या होगा, इसमें एक्स के कोफिशिएंट का आधा और माइनस, तो ये माइनस टू है तो आधा और माइनस करेंगे वन आएगा, वाई के कोफिशिएंट का आधा और माइनस, जेड के कोफिशिएंट का आधा और माइनस, ये आ जाएगा, है ना। इसमें यहाँ पे क्या करते हैं, इसका रेडियस निकालते हैं, तो इसका जो रेडियस आएगा वो क्या आएगा सुन, इसका एक्स के कोफिशिएंट मतलब ये एफ जी एच का स्क्वायर कर दीजिए one plus four plus one, और वहाँ पे डी है, डी माइनस थ्री है तो ये प्लस थ्री हो जाएगा ना, याद है ना, हम जानते हैं इसमें क्या होता है, F square plus g square plus h square minus का डी, राइट, है ना। तो जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा है ना, तो इसी हो जाएगा चार और तीन सात आठ नौ, तो इसमें यहाँ पे इसकी रेडियस कितनी आ रही है, ठीक है। अब इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालते हैं, किससे, प्लेन से। इसमें प्लेन क्या दे रखा है, two x minus two y plus z is z plus twelve is equal to zero. तो हम यहाँ पे इसकी पर, इस वन टू माइनस वन से इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालते हैं, राइट। तो p is equal to जहां पर भी x वहां वन रखेंगे तो टू, y वहां माइनस टू रखेंगे तो माइनस का फोर, z वहां माइनस वन रखेंगे तो माइनस का वन आ जाएगा, राइट। और यहाँ पे सुनिए प्लस ट्वेल्व आ रहा है ना, और यह मॉडुलस आ जाएगा अंडर रूट ऑफ x के कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस y के कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस z के कोफिशिएंट का स्क्वायर, राइट। तो सुन p is equal to हमारे पास क्या आएगा, माइनस का पाँच और चौदह, तो ऐसे नहीं है, आई थिंक यार हमारे पास नौ आ रहा है, राइट, और ये नाइन आ जाएगा। एंड स्टूडेंट हम जानते हैं यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आएगी, चार और चार आठ और एक नौ, और नौ का रूट थ्री होता है। स्टूडेंट इसको सॉल्व करेंगे तो p की वैल्यू हमारे पास थ्री आ रही है। तो स्टूडेंट परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी थ्री आ रही है, रेडियस भी थ्री आ रही है, मतलब ये जो होगा ये हमारे पास क्या आ जाएगा, एक Tangent Plane हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से हम इसको यहाँ पे इजीली चेक कर सकते हैं, क्लियर है। कभी कभी एग्जाम में क्या होता है कि यहाँ मान लीजिए लेमड़ा जेड है, इसकी जगह लेमड़ा जेड लिख दें, फिर आपसे पूछेगी for what value of lambda this is a tangent plane of this this sphere, तो आप कंडीशन से लेमड़ा की वैल्यू निकाल सकते हैं, राइट। तो कभी कभी ऐसे एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। इसमें नेक्स्ट कंसेप्ट होता है पावर ऑफ अ पॉइंट। इसमें power point, power of point क्या होता है, अगर हमारे पास Sphere है, अगर इस Sphere पर हम एक लाइन खींचे और वो पी और क्यू पॉइंट पर इसको कट कर रहा है, तो सुन A P into A Q, मतलब ये डिस्टेंस है, इसका जो प्रोडक्ट है, है ना, वो हमारे पास प्रोडक्ट की जो वैल्यू होती है वो हमारे पास पावर ऑफ पॉइंट कहलाती है Sphere की, और ये हमेशा एक कांस्टेंट वैल्यू होती है, राइट। पर सुनो, मैं बताना चाह रहा हूं कि ऐसा कुछ कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं, इसकी शॉर्ट ट्रिक होती है कि जो भी पॉइंट दे रखा है उस पॉइंट को इस Sphere में पुट कर दो, सेटिस्फाई करा दो, जो वैल्यू होती है वो हमारे पास क्या होता है, पावर ऑफ पॉइंट होता है। एग्जाम्पल लेते हैं स्टूडेंट। सो सर एग्जाम्पल देखिए, the power of point A zero one zero with respect to this sphere. तो कुछ नहीं करना है, जहां पर भी एक्स वहां जीरो, जहां वाई वहां पे वन, जहां जेड वहां पे वन रख दीजिए, सॉल्व कर दीजिए। सॉल्व करने पर हमारे पास की आ रही इलेवन वैल्यू आ रही, तो मतलब हमारे पास power of point this A is eleven, right, और वो हमेशा एक कांस्टेंट वैल्यू आती है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे प्लेन ऑफ ए कॉन्टैक्ट। इसमें प्लेन ऑफ कॉन्टैक्ट का मतलब ये होता है कि ये हमारे पास Sphere की इक्वेशन दे रखी है, है ना, अगर प्लेन इसको यहाँ पे क्या कर रहा है, टच कर रहा है, तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट की वैल्यू हम निकाल सकते हैं, आराम से निकाल सकते हैं। इसके लिए तरीका ये होता है कि मान लीजिए हमारे पास ये Sphere दे रखा है, इस Sphere का जो भी हमारे पास सेंटर आ रहा है, मान लीजिए सेंटर आ रहा है अल्फा बीटा एंड गामा, और ये हमारे पास L X plus M Y plus N Z plus D is equal to zero दे रखा है ना, ये एन जेड है ना। तो अब अब अगर हमारे पास ये पता पड़ जाए, मान लीजिए सी है, तो सीपी की इक्वेशन मिल जाए, तो सीपी की इक्वेशन हमारे पास क्या होती है, x minus alpha y minus beta and z minus gamma होता है, और नीचे इसके एल एम एन हो जाएंगे, और इसको हम क्या करेंगे, इसमें बराबर किसी एक पॉइंट के कर देते हैं। मान लीजिए इसको मैंने कर दिया एस के बराबर, राइट। तो सुन यहाँ से हम क्या करेंगे, तो सुन यहाँ से हम एस रखेंगे, यहाँ से हम एक्स का कोऑर्डिनेट निकालेंगे, वाई का कोऑर्डिनेट निकालेंगे और जेड का कोऑर्डिनेट निकालेंगे। इस कोऑर्डिनेट को उठाकर हम यहाँ रखते हैं, तो यहाँ से हमारे पास एस की वैल्यू आ जाएगी, इस एस की वैल्यू को रखेंगे तो हमारे पास पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आ जाएगा, राइट। Tangent Plane की इक्वेशन तो मैंने बताई दी थी आपको, क्या होती है, सुन t is equal to zero होती है, वही x x one plus y one plus z z one plus u x plus x one v y plus y one and z w w z plus z one plus d is equal to zero होती है, जो मैं आपको पहले बता चुका हूं वही है, राइट। आगे बढ़ते हैं। इसमें नेक्स्ट कंसेप्ट है Pole And Polar Plane. इसमें ये क्या होता है बताना चाहता हूं मैं आपको कि अगर हमारे पास कोई भी Sphere दे रखा है और ए पॉइंट कोई बाहर है जिससे हम इस Sphere पे एक लाइन खींचते हैं और ये पी एंड क्यू पॉइंट पर इसको क्या करती है, कट करती है। तो यहां पे एक ऐसा पॉइंट हम बीच में ले आर, है ना, और ये जो आर है इसके रेस्पेक्ट में ए पोल कहलाएगा। अगर इस ए से मैं पास होने वाली बहुत सारी ऐसी ऐसी लाइन खींचता हूं और ये सभी यहां पे ऐसे हमारे पास आर पॉइंट्स निकलेंगे, और ये आर पॉइंट कैसे निकलेगा, इस कंडीशन से कि A R is equal to two A P A Q upon A P plus A Q. अगर ये इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे तो ऐसा जो आर पॉइंट का जो लोकस होता है वो हमारा क्या कहलाता है, पोलर कहलाता है। और इस पोलर के कॉरस्पॉन्डिंग जो ए होता है ये क्या कहलाता है, पोल कहलाता है। और सुन, इस पोल की जो इक्वेशन होती है वो एग्जैक्टली टेंजेंट की इक्वेशन ही होती है, पर जो पॉइंट होता है X one Y one Z one वो ये पोल होता है। ये ध्यान देने की जरूरत है ना, जब हम टेंजेंट की इक्वेशन निकालते हैं तो जो point X one Y one Z Z one होता है वो Sphere पर लाई करता है, राइट। पर जब हम पोलर निकालते हैं तो उस वाले केस में जो X one Y one Z one लेते हैं वो हम ये वाला लेते हैं, इक्वेशन ये आएगी वही X X one plus Y one plus Z Z one plus U X plus X one plus V Y plus Y one plus W Z plus Z one plus D. और बोलोगे सर इक्वेशन तो टेंजेंट जैसी आ रही है, पर जो X one Y one Z one होता है वो हमारे पास ये ए पॉइंट होता है, और वहां पे हमारे पास कौन सा होता था, वो Sphere पर लाई करने वाला पॉइंट होता था, राइट। तो ये डिफरेंस है, बाकी समझने की बहुत ईजी है। ये हमारे पास पोलर होता है, इसके कोरस्पॉन्डिंग क्या होता है, पोल होता है। आगे बढ़ेंगे तो सुन क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the pole of the plane L X plus M Y plus N Z is equal to P with respect to this sphere is. तो अल्टीमेटली आपसे बोला जा रहा है कि ये जो पोल है ये इसके कोरस्पॉन्डिंग ये पोलर है, है ना। तो आपको ये पूछा जा रहा है कि पोल का कोऑर्डिनेट क्या होगा। तो सुन, हम जानते हैं कि मान लीजिए पोल का coordinate X one Y one Z one है, let the pole is X one Y one and Z one. तो मैंने आपको बोला था कि उसके पोलर की इक्वेशन क्या होती है। सुन, अगर हमारे पास ये Sphere है तो इसके पोलर की इक्वेशन टेंजेंट की इक्वेशन जैसे ही होती है, वो होती है X X one plus Y Y one, याद है ना, plus Z Z one is equal to A square होगा। इसको हम थोड़ा इज्जत से लिखे तो इसमें X X one plus Y Y one plus Z Z one minus A square is equal to zero होगा। पर इसमें ये हमारे पास पोलर आ रहा है, और जबकि हमारे पास क्वेश्चन में ये पोलर दे रखा है, इन दोनों को हम क्या कर लेंगे यहाँ पे कंपेयर कर लेंगे, राइट। तो हम जानते हैं इसके एक्स का कोएफिशिएंट यहाँ पे कितना आ रहा है, वहां पे एल है, यहाँ पे कितना आ रहा है सुन एक्स वन आ रहा है ना। इसी टाइप से यहाँ पे हमारे पास वाई का कोएफिशिएंट कितना है सुन एम आ रहा है, यहाँ पे वाई वन आ रहा है, राइट। वहां पे हमारे पास जेड का कोएफिशिएंट कितना आ रहा है सुन एन आ रहा है, यहाँ पे जेड वन आ रहा है, और वहां पे हमारे पास क्या आ रहा है सुन पी आ रहा है, और यहाँ पे हमारे पास क्या आ रहा है ए स्क्वायर। एक्चुअली इसको लेंगे है ना। अब हम क्या करेंगे सुन यहाँ पे x1 की वैल्यू निकालेंगे, तो x1 की वैल्यू क्या होगी सुनिए, इधर चला जाएगा तो A square L upon P हो जाएगा। y1 की वैल्यू क्या आ जाएगी सुन एम ए स्क्वायर, यहाँ पे हमारे पास क्या होगा पी हो जाएगा, राइट। एंड z1 की वैल्यू क्या होगी सुन एन ए स्क्वायर, यहाँ पे क्या आ जाएगा पी हो जाएगा। तो सुन ये x1 y1 z1 के जो कोऑर्डिनेट होंगे यही तो हमारे पास क्या, यही तो हमारा क्या कहलाता है पोल कहलाता है। तो सुन ये हमारे पास क्या होगा पोल का कोऑर्डिनेट होगा। इसमें क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बहुत अच्छा है, क्वेश्चन को समझने की जरूरत है। क्या बोल रहा है, find the equation of sphere which touches the sphere x square plus y square plus z square plus two x minus six y plus one is equal to zero at one two minus one. सुन ये हमारे पास एक Sphere है, राइट, और इस Sphere पे हमारे पास like one comma two comma minus two पे ये जो Sphere ये क्या कर रहा है, इसको टच कर रहा है। क्लियर है? तो आपको इस Sphere की इक्वेशन निकालनी, और पर इस Sphere के बारे में एक चीज और बोल रखी कि ये one minus one and zero से पास हो रहा है। क्लियर है? अब मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि इस Sphere की इक्वेशन आपको दे रखी है x square plus y square plus z square plus two x minus six y plus one is equal to zero. हम क्या करेंगे सुन, जिस पॉइंट पर ये टच करा वहां पे एक प्लेन की इक्वेशन निकाल लेते हैं, राइट। मैंने एक Tangent Plane की इक्वेशन निकाली, क्लियर है। तो हम जानते हैं कि इसकी जो Tangent Plane की इक्वेशन होगी एट वन टू माइनस टू, वो क्या होती है सुन, हम जानते हैं x x one plus y y one plus z z one, क्योंकि इस Sphere की इक्वेशन हमें पता है, पॉइंट पता है, तो हम इसके Tangent Plane की इक्वेशन निकाल सकते हैं। तो ये आएगी हमारे पास प्लस, ये आधा कर देंगे तो ये आएगा x plus x one minus, ये आधा कर देंगे तो y plus y one plus one is equal to zero. Soon x one y one z one की वैल्यू उठा कर रख दीजिए यहाँ पे, तो सुन x की वैल्यू रखेंगे तो ये वन आ जाएगा एंड यहाँ रखेंगे तो प्लस का टू वाई आएगा एंड माइनस का टू जेड आ जाएगा। सुन ये आएगा x प्लस वन एंड ये आएगा माइनस का three y plus two plus one is equal to zero हो जाएगा। सुन यहाँ पे क्या करिए, ये आएगा एक्स और एक्स टू एक्स हो जाएगा। इस सुनिए टू वाई में से थ्री वाई आ गया तो माइनस का वाई हो जाएगा एंड ये आ जाएगा माइनस का टू जेड एंड ये वन एंड माइनस का सिक्स एंड वन, तो आई थिंक ये माइनस का फोर आ जाएगा। सुन ये हमारे पास क्या आएगी, प्लेन की इक्वेशन आएगी। अब सुनो ये जो Sphere है ये इससे पास हो रहा है और इस प्लेन से भी पास हो रहा है, इन दोनों से पास हो रहा है, क्लियर है, है ना। तो मतलब हो क्या रहा है कि ये Sphere की इक्वेशन आपको निकालने पर आपको देखना है कि ये जो Sphere है वो इस Sphere और इस प्लेन दोनों से, इससे भी पास हो रहा है और इससे भी पास हो रहा है, है ना। तो हम क्या करेंगे, जब भी हमें हमारे पास ऐसा होता है कि कोई भी Sphere किसी Sphere से और प्लेन से पास होता है तो हम बीच में लैम्बडा लगा देते हैं एंड बराबर जीरो कर देते हैं, राइट। तो हमारे पास लैम्बडा की वैल्यू निकालने के लिए पॉइंट दे रखा है कि ये जो Sphere ये वन माइनस वन जीरो से क्या हो रहा है, पास हो रहा है। तो सुन सबसे पहले क्या करेंगे, इस Sphere की इक्वेशन निकालेंगे जो कि इन दोनों से पास हो रहा है, राइट। तो ये हमारे पास एस है, ये हमारे पास पी, इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा सुन, इसकी इक्वेशन क्या आ जाएगी, s plus lambda p is equal to zero हो जाएगा। तो सुन Sphere हमारे पास दे रखा है x square plus y square plus z square plus two x minus का six y plus one plus lambda into plane हमारे पास दे रखा है सुन टू एक्स माइनस वाई माइनस का टू जेड प्लस माइनस का फोर is equal to zero. अब चूंकि ये जो Sphere है ये one one minus one zero से पास हो रहा, तो वन माइनस वन जीरो इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। यहां से हमारे पास लेमड़ा की वैल्यू आ जाएगी और ये लेमड़ा की वैल्यू उठा के यहाँ पुट कर देंगे, हमारा आंसर आएगा। तो हम क्या करेंगे, एट मैं लिख देता हूँ यहाँ पे at one comma minus one comma zero pass करेंगे तो सुनिए यहाँ पे वन आएगा, प्लस यहाँ पे भी ये वन आ जाएगा, जीरो तो मतलब ही नहीं है, सुनिए टू आ जाएगा एंड ये माइनस सिक्स है तो ये प्लस का सिक्स आ जाएगा क्योंकि माइनस सिक्स दे रखा है हमारे पास यहाँ पे, राइट। एंड प्लस का वन प्लस का लेमड़ा, इस यहाँ पे एक्स रखेंगे तो ये टू आ जाएगा, वाई करेंगे तो प्लस वन आ जाएगा, जेड तो जीरो है, माइनस का फोर is equal to zero, तो ये आएगा हमारे पास छः और दो आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह आ रहा है ना, और इसमें ग्यारह आ रहा है यहाँ पे एंड यहाँ पे आ रहा है हमारे पास माइनस का lambda is equal to zero, तो इसमें यहाँ पे लेमड़ा की वैल्यू क्या आ जाएगी इलेवन। सो इसमें lambda is equal to eleven put कर देंगे यहाँ पे तो हमारे पास Sphere की इक्वेशन आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं, इसमें यहाँ पे लेमड़ा इज इक्वल टू क्या है, इलेवन है, प्लीज करेक्ट इट, है ना, और ये इक्वेशन थोड़ी चेंज आएगी, थोड़ा करेक्शन आप कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if any tangent plane to the sphere x square plus y square plus z square is equal to r square makes the intercept A B and C on the coordinate axis, then prove that one upon a square plus one upon b square plus one upon c square is equal to one by r square. ये हमारे पास होगा। तो सुनो हमारे पास क्या आ रहा है कि हमारे पास एक Sphere दे रखा है x square plus y square plus z square is equal to r square. तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके Tangent Plane की इक्वेशन निकालेंगे, राइट। तो हम जानते हैं कि equation of tangent plane x x one y one z one क्या होता है, सुन आ जाएगा x x one plus y y one plus z z one is equal to r square, है ना। तो सुनो हमारे पास ये दे रखा है कि ये जो प्लेन है ये कोऑर्डिनेट एक्सिस को कट करता है, मतलब एक्स एक्सिस को कट करेगा, वाई एक्सिस को कट करेगा, मतलब ये इस टाइप का आ रहा है ना, ये प्लेन जो है हमारे पास ये ऐसा आ रहा है, राइट, ये ऐसा आ रहा है, राइट। तो मान लीजिए ये क्या कर रहा है, ए कोमा जीरो कोमा जीरो पे कट कर रहा है, ये आ रहा है zero comma b comma zero पे कट कर रहा है, जीरो कोमा जीरो कोमा सी पे कर रहा है। तो सुनिए जब इसको कट करेगा तो इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। तो जहां पर भी ए इस प्लेन है वहां पे एक्स की जगह ए वाई जेड की जगह जीरो रख दीजिए, तो हमारे पास ये एक रिलेशन आ जाएगा। इसी टाइप से जब इसको पास करेंगे तो ये आ जाएगा, इसी टाइप से ये आ जाएगा, राइट। तो सुनो हमारे पास एक्स वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ से एक्स वन की वैल्यू आ जाएगी r square upon a, y one की वैल्यू आ जाएगी r square upon b and z one की वैल्यू आ जाएगी आर स्क्वायर अपॉन सी। अब मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि ये जो Sphere है, है ना, ये Sphere पे हमने Tangent Plane की इक्वेशन निकाली और जो पॉइंट था वो x one y one z one था, तो जो x one y one z one है वो इस Sphere पर भी तो लाई कर रहा है ना, तो इस Sphere की इक्वेशन को क्या करेगा, वो सेटिस्फाई करेगा, है ना। तो x one y one z one उस Sphere की इक्वेशन में रखेंगे, तो जैसे Sphere की इक्वेशन में रखेंगे तो आएगा x one square plus y one square plus z one square is equal to r square. इस सुनिए x one y one z one की वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास ये रिलेशन प्रूव हो जाएगा और इस तरह से हम बहुत ईजिली इसको प्रूव कर सकते हैं। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा था, equation of sphere touching the plane z is equal to zero and passing through the circle x square plus y square plus z square is equal to one and two x plus four y plus five z is equal to zero. तो हमारे पास यहाँ पे जो इसमें जो Sphere है वो हमारे पास इस Sphere और प्लेन से क्या हो रहा है, पास हो रहा है। तो हमारे पास उसकी जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है, s plus lambda p is equal to zero होती है। तो सुन इसकी जो इक्वेशन लिखेंगे हम क्या आएगा, वो आएगा x square plus y square plus z square minus one plus lambda into ये आएगा two x plus four y plus five z minus six is equal to zero आएगा। इसको थोड़ा इज्जत से लिख लेते हैं। तो सुनिए आएगा x square plus y square plus z square plus two lambda x plus four lambda y plus यहाँ पे आ जाएगा फाइव लैम्बडा जेड एंड इसमें आएगा minus one minus six lambda is equal to zero. अब क्वेश्चन ये बोला है कि यार ठीक है, ये हमारे पास Sphere की इक्वेशन आएगी जो कि इन दोनों से पास हो रही है और जो z is equal to zero plane है वो इसको क्या कर रहा है, सुन टच कर रहा है, राइट। अब मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि अगर z is equal to zero ये प्लेन है, ये z is equal to zero plane है, राइट, ये z is equal to zero plane है जो इस Sphere को टच कर रहा है। तो सुनिए हम क्या करेंगे, हम कंडीशन ऑफ टेंजेंसी यूज करेंगे और उससे हम लैम्बडा की वैल्यू, क्योंकि आपको करना क्या है, आपको इस Sphere की इक्वेशन निकालनी है, तो यहाँ पे लैम्बडा की वैल्यू चाहिए और लैम्बडा की वैल्यू के लिए हमारे पास ये कंडीशन दे रही है, राइट। तो हम क्या करेंगे, सुन इसका सेंटर निकालेंगे। सेंटर क्या आएगा, सुन एक्स के कोएफिशिएंट का आधा, वाई के कोएफिशिएंट का आधा एंड जेड के कोएफिशिएंट का आधा, राइट। तो ये आ जाएगा हमारे पास, राइट।
अब चूंकि हमारे पास ये दे रखा है, क्लियर है, इसकी रेडियस भी हमें दे रखी है, सुन इसकी रेडियस क्या होगी हमारे जानते हैं, अंडर रूट ऑफ क्या आएगा सुन, ये इसका दोनों का स्क्वायर कर दीजिए तो लेमडा स्क्वायर ये आएगा, ये आएगा फोर लेमडा स्क्वायर प्लस ये आएगा twenty five lambda square upon four आ जाएगा, राइट। एंड माइनस का डी, और सुन डी हमारे पास ये आ रहा तो माइनस करेंगे तो प्लस आ जाएगा यहाँ पे प्लस वन एंड प्लस का सिक्स लेमडा आ जाएगा, राइट। ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। और सुन इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ना, तो इससे इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो क्या होगा हमारे पास जेड ही है, तो जहां पर भी जेड है वहां पे माइनस का फाइव लेमडा, मतलब पी की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी सुन माइनस का five lambda by two upon Z के कोफिशिएंट का स्क्वायर है ना, तो ये तो वन ही आएगा, तो सुन यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस का फाइव, एक्चुअली मॉडुलस आएगा है ना, तो सुन मॉडुलस लेंगे तो ये प्लस का फाइव लेमडा बाय टू आएगा। अब चूंकि ये जो वैल्यू है, अब ये अगर इसको टच कर रहा है तो पी हमारे पास किसके बराबर होगा, आर के बराबर, मतलब ये फाइव लेमडा बाई टू इसके क्या आएगा, बराबर आएगा। और जब फाइव लेमडा बाई टू इसके बराबर करेंगे तो हमारे पास इक्वेशन जो आएगी वो इस टाइप की आएगी, राइट। जब इसके बराबर करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास, राइट। इसको होल स्क्वायर करेंगे दोनों तरफ और होल स्क्वायर करके सॉल्व करके हमारे पास यहाँ पे क्या करेंगे, लेमडा की वैल्यू निकालेंगे। और लेमडा की हमारे पास क्या आएगी, यहाँ पे दो वैल्यू आएगी, दोनों वैल्यू को उठा के हम क्या करेंगे वन बाय वन उस इक्वेशन में रखेंगे, है ना। लेमडा की वैल्यू यहाँ पे एक बार माइनस वन रखेंगे और एक बार माइनस का वन बाय फाइव रखेंगे, राइट। तो उससे हमारे पास एक Sphere की इक्वेशन आ जाएगी और इस तरह से हम बहुत इजीली इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। सो सुन कमेंट बॉक्स के लिए क्वेश्चन दिया और क्वेश्चन ये है कि the power of point with respect to sphere is always variable one two और कांस्टेंट। तो इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना। अगर आपने पूरे वीडियो को देखा है तो इसका आंसर आप बहुत इजीली दे पाएंगे। और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे ये मुझे आपको बताना है। इसमें टू डी है, देन कॉनिक सेक्शन है and polar equation of conic है एंड थ्री डी पे काफी सारे वीडियोस मैं अपलोड कर रहा हूँ, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ मिल जाएगी। इसमें मेरा जो नया चैनल पे मैं सी एस I के लिए काफी सारे जनरल एप्टीट्यूड की वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ जो कि गेट एग्जाम के लिए भी हेल्पफुल है, वो भी आप यहाँ जाके देख सकते हैं। मेरे नए चैनल को यहाँ जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। धन्यवाद।